एक समय में अपनी फिल्मों में ओवर एक्शन दिखाने और उल जुलूल नाम रखने वाला साउथ इंडिया आज पूरी दुनिया में अपना परचम लहरा रहा है। बॉलीवुड जो कभी साउथ इंडियन फिल्मों का खूब मजाक उड़ाया करता था, वो आज खुद उन्हीं की फिल्मों का रीमेक बना के खुद को वापस ट्रैक पर लाने की कोशिश में लगा हुआ है। आर आर आर, दसरा और कांतारा जैसी फिल्म के बाद एक और फिल्म ने पूरे इंडियन सिनेमा में भूचाल लाकर खड़ा कर दिया है। इस फिल्म का नाम है 2018 एवरीवन इज अ हीरो। क्या है फिल्म की पूरी कहानी आपको बताएंगे, बने रहिए हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक। बॉलीवुड में 50 करोड़ रुपए से लेकर 100 करोड़, 150 करोड़ रुपए तक की फिल्में बन रही हैं। सलमान खान से लेकर अजय देवगन और कार्तिक आर्यन जैसे एक्टर्स उनमें नजर आ रहे हैं। ये सितारे साउथ की सुपरहिट फिल्मों के रीमेक के जरिए अपनी नैया पार लगाने की कोशिश में लगे हैं, लेकिन 2023 में भी इन तीनों के लिए कोई गुड न्यूज नहीं आई और फिल्म किसी का भाई किसी की जान, भोला और शहजादा बॉक्स ऑफिस पर बुरी पिट गई। लेकिन इसी बीच साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री कम बजट, मजबूत कहानियों और शानदार एक्टिंग के जरिए बॉक्स ऑफिस पर हिस्ट्री बना रही है, फिर चाहे वो दसरा हो या फिर विरूपाक्ष। और अब आई फिल्म 2018। केरल में 2018 की बाढ़ पर बनी 2018 मूवी ने तो कमाई का नया रिकॉर्ड ही रच डाला है। सच्ची घटनाओं पर बेस्ड इस फिल्म ने मलयालम सिनेमा में इतिहास बना दिया है। मलयालम फिल्म 2018 को देखने के लिए पहले थिएटर्स में खूब भीड़ उमड़ी, जिसके चलते थिएटर्स हाउसफुल के बोर्ड लग गए। केरल की रियल स्टोरी को देखने के लिए फैंस खूब प्यार लुटा रहे हैं और अब इस फिल्म ने मलयालम सिनेमा के इतिहास में एक ऐसा रिकॉर्ड बना डाला है जो पहले मोहनलाल की लूसीफर के नाम था। फिल्म ने 11 दिन में 100 करोड़ रुपए कमा लिए हैं, जबकि लूसीफर ने 12 दिन में 100 करोड़ रुपए कमाए थे। इस फिल्म ने दुनिया भर में लगभग 100 करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। 2018 एवरीवन इज अ हीरो की स्टोरी साल 2018 में केरल में आई बाढ़ पर बेस्ड है। मूवी में बाढ़ के सामने इंसानियत की जीत को बहुत ही बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है। केरल में आई बाढ़ ने कुछ हिस्सों को पूरी तरह से तबाह कर दिया था। इस मूवी ने 2021 की सुपर हीरो फिल्म मिन्नल मुरली के बाद नेशनल लेवल पर पब्लिक का ध्यान खींचने वाली दूसरी टोविनो प्रोजेक्ट फिल्म बन गई है। इसके साथ इस फिल्म ने साल 2019 में आई वायरस की यादों को भी एक बार फिर से ताज़ा कर दिया है। दोस्तों बताते चलें कि टोविनो ने साल 2018 में बाढ़ राहत के लिए अपनी मर्जी से लोगों की हेल्प की थी। इस फिल्म में वो एक ऐसे यंगस्टर के किरदार में हैं जो एक नकली मेडिकल सर्टिफिकेट के साथ भारतीय सेना को छोड़ देता है। इसके साथ बाढ़ के दौरान खुद को छुड़ाने में कामयाब रहता है। मूवी मुख्य तौर पर आसिफ अली, कुंचाको बोबन लाल और national award winner actress Aparna Balamurali ने एक टीवी रिपोर्टर का रोल किया है।
Movie 2018 everyone is a hero में टोविनो थॉमस, कुंचाको बोबन, आसिफ अली, विनीत श्रीनिवास, अपर्णा बाल मुरली और तन्वी लीड रोल में हैं। फिल्म की प्रोडक्शन की टीम की जमकर तारीफ हो रही है। फिल्म को काव्य फिल्म कंपनी और पीके प्राइम प्रोडक्शंस के बैनर तले बनाया गया है। सी के पद्म कुमार और एंटो जोसेफ ने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया है। बताया जा रहा है कि जल्द ही इस फिल्म को हिंदी बेल्ट में भी रिलीज किया जा सकता है। खैर, ये फिल्म देखने लायक फिल्म है। एक इंसानियत इंसान को कितनी ज़्यादा मदद करने पर मजबूर कर सकती है, ये इस फिल्म में बड़ा प्यारी तरीके से दिखाया गया है। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।